Hi everyone, welcome back to my channel. तो IBPS CLERK Pre का रिज़ल्ट आ चुका है और मेरा भी आ गया है और जो मेरा रिज़ल्ट था वो आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो। एक बार फिर से thank you लिखा हुआ है। तो इस साल तीन बारी thank you मुझे मिल गया है आईबीपीएस की तरफ से। पहला था आरआरबी क्लर्क जो नहीं हुआ, उसके बाद था आरआरबी पीओ वो भी नहीं हुआ, और अब ये IBPS CLERK आया है तो ये भी नहीं हुआ। Back to back three failures एक साथ, और वो भी एक ही मंथ के अंदर अंदर। तीनों चीज़ें, तीनों रिज़ल्ट इन्होंने एक साथ दे दिया। रिज़ल्ट तो देना ही था बट तीन फेलियर एक साथ। और मार्क्स तो इसके एक हफ्ते के अंदर अंदर आ जाते हैं, जितना भी स्कोर रहा होगा वो मुझे पता नहीं। और मैं आपको बता देती हूँ मैंने कहाँ से फिल किया था। ये मैंने अपने स्टेट उत्तराखंड से ही फिल किया था। क्लैरिकल कैडर के जो भी फॉर्म्स होते हैं ये मैं अपने स्टेट से ही फिल करती हूँ, क्योंकि uh, मेरा मन नहीं करता कि क्लर्क की जॉब के लिए मैं किसी दूसरे स्टेट में जाऊँ। पीओ का हो तो समझ भी आता है, आप ऑल इंडिया कहीं भी आपको पोस्टिंग मिल जाए तो ये रहता है कि ऑफिसर रैंक है तो जाना पड़ेगा, बट क्लर्क की जॉब के लिए दूसरे स्टेट से फिल करो, फिर वहाँ जाके आई I mean mean, रहना खाना पीना बहुत सारी चीज़ें होती है जो मुझे सही नहीं लगती, मतलब खुद से अकेले मैनेज नहीं हो पाएगी, तो इस वजह से मैं क्लैरिकल अपने ही स्टेट से फिल करती हूँ। ये मेरे खुद के पर्सनल रीजंस हैं रीजंस हैं, बाकियों का मुझे पता नहीं, सबका अपना अपना सोचने का तरीका है। तो अब मैं बता देती हूँ, उसमें मेरे अटैम्प्ट मैंने 91 किए थे। मैंने पूरा डिटेल वीडियो बनाया बनाया था इसका एनालिसिस का। तो मैंने 91 अटैम्प्ट किए थे और मैंने आपको बता दिया था एक पैराजम्बल मेरा रॉन्ग हो गया, फोर तो मेरे वहीं पे रॉन्ग हो गए थे। तो बाकी क्या हुआ है, किस तरीके से हुआ है वो मुझे नहीं पता, बट इस बारी हुआ क्या है कि जिनके कम अटैम्प्ट हो रहे हैं उनमें से बहुतों का हुआ भी, और जिनके बहुत सारे अटैम्प्ट रहे हैं उनमें से बहुतों का नहीं भी हुआ। मैंने एक ग्रुप में काफ़ी सारे लोगों के चैट्स भी पढ़े थे और जो मेरी फ्रेंड्स हैं उनसे भी पूछा था, तो उनमें से भी किसी का नहीं हुआ। तो IBPS CLERK का जो नॉर्मलाइजेशन हुआ है वो तो जब मार्क्स आएंगे तभी पता चलेगा किस बेसिस पे हुआ है। तो देखते हैं, क्योंकि मुझे जहाँ तक लगता है मेरे इंग्लिश में ही रॉन्ग हुए होंगे, क्वांट और रीजनिंग में तो हो ही नहीं सकते रॉन्ग, क्योंकि बहुत ही ध्यान से किया था मैंने जो भी किया था। तो बस यही था, जो भी रिज़ल्ट था जैसा भी था मैंने आपको अभी बता दिया। तो don't worry, इस पर मैं नहीं रोऊंगी क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं होता रोने का। स्ट्रॉन्ग बनो, फेलियर जो भी है उसे एक्सेप्ट करो, आगे बढ़ो। तो एस बी आई क्लर्क आ गया, आ, आ गया फॉर्म मैंने फिल कर दिया है और उत्तराखंड से ही मैंने फिल किया है। और IBPS PO है अभी, और आज ही एस बी आई पी ओ की नोटिफिकेशन भी आ गई। नंबर ऑफ़ वैकेंसीज बहुत ही लेस हैं as compare to the previous years. तो हर साल मुझे तो लग रहा है एस बी आई पी ओ की वैकेंसीज डिक्रीज ही हो रही है। तो जो भी है, अब फॉर्म तो हमें फिल करना ही पड़ेगा, चाहे वैकेंसीज़ कितनी भी हो। और एक चीज़ जो मुझे लगती है ना अपने स्टेट में वो ये है कि नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ बहुत ही कम आती है और जो कट ऑफ है वो बहुत ही हाई जाती है। तो इस वजह से क्लर्क का निकल पाना, निकालना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर अब S B I clerk pre S B I P O pre I B P S P O pre अगर ये नहीं निकले तो आई थिंक ये तो मेरे लिए फिर बहुत ही शर्म की बात हो जाएगी, क्योंकि अपने स्टेट से जो फील किया उसका समझ आता है कि वैकेंसीज़ कम थी, बट ये जो आगे आने वाले तीनों फॉर्म है, तीनों जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, ये तो मुझे किसी भी कीमत पे क्रैक करने ही करने हैं। तो आ, क्योंकि फिर उनमें तो ये एक्सक्यूज़ नहीं रहेगा ना कि वैकेंसीज़ कम थी मेरे स्टेट में या फिर कट ऑफ ज़्यादा थी मेरे स्टेट में। तो आ, एक तो जब लास्ट ईयर इतने दूर तक आ जाओ, इंटरव्यू के फेज़ तक हम लोग होकर आ जाते हैं, फिर इस साल एक भी प्री क्लियर नहीं होता, तो ये चीज़ काफ़ी डिसहार्टनिंग है, क्योंकि एकदम से मतलब हम लोगों ने इतनी लंबी मतलब छलांग लगाई, स्टेप नंबर वन से स्टेप नंबर फोर तक पहुँचे और दोबारा से हुआ क्या इस साल फिर से स्टेप नंबर वन पर आ गए। तो आ, ये चीज़ काफ़ी बुरी सी लगती है, क्योंकि आई I mean mean, जिसको पता है, जिसके तीनों नहीं निकले प्री, वो समझ रहा होगा मैं क्या कहना चाह रही हूँ, और जिसके निकले हैं कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत अच्छी बात है, अच्छे से पढ़ो मेंस के लिए। और S B I P O का एक पैटर्न हुआ है कुछ चेंज, जी ए के लिए उन्होंने टाइम भी बहुत ज़्यादा दे दिया जी ए सेक्शन के लिए, और पचास क्वेश्चन है, साठ मार्क्स के ऐसी कुछ है। मैंने अभी डिटेल्ड नोटिफिकेशन रीड तो नहीं किया, बट अभी करूँगी मैं। तो यही था, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और जो कोई फर्स्ट टाइम देख रहा है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि मैं अभी आप ही की तरह हूँ, एस्पिरेंट ही, एग्ज़ाम्स ही दे रही हूँ, क्लियर अभी कुछ भी नहीं हुआ है, बट मेरी प्रिपरेशंस जो जो भी है थोड़ा बहुत आपको एक आइडिया हो जाएगा। तो ये एक जर्नी है जिसमें आप लोग स्टार्टिंग से बने रहेंगे एंड तक, सिलेक्शन तक। आप में से बहुत सारे हैं जो मेरे साथ ही सिलेक्ट सिलेक्शन लेंगे, तो आ, बहुत ही मतलब आ, अच्छा लगेगा, क्योंकि हम लोगों की जो भी सक्सेस स्टोरीज़ होती है वो बहुत सारे एस्पिरेंट्स को मोटिवेट करेगा। ये आने वाले टाइम में जब हो जाएगा क्लियर, तो अभी सपने देखने चाहिए, ऑब्वियस सी बात है, तभी पूरे होते हैं। मैं तो हमेशा यही सोचती हूँ होगा होगा। एक कमेंट मुझे आया था कि मैम अगर आपका सिलेक्शन नहीं होगा बैंक में तो आप क्या करोगे? तो मुझे तो बहुत ही हैरानी हुई स्टूडेंट का मतलब ये कमेंट पढ़कर कि इतनी नेगेटिविटी। तो मैं उससे पूछना तो चाह रही थी आप कितने साल से प्रिपेयर कर रहे हो, तो मैंने कहा चलो छोड़ो नहीं पूछी। तो मैंने ये कहा मेरी मैं ऐसी सोच कभी सोचती ही नहीं कि मेरा एग्ज़ाम क्लियर नहीं होगा, है ना। मैं 2019 से पेपर देती आ रही हूँ, कितने नहीं निकले, कितनों के प्री हुए, कितने मेंस दिए, पर अभी तक फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ। बस इसी आस में हूँ किसी दिन हो जाएगा।